हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको plazo se pant बनाने बताने जा रही हूँ। तो इसके लिए आप सबसे पहले इस तरह से प्लाजो को फैला दीजिए और उसकी ऊपर में और नीचे में दोनों तरफ चौड़ाई देख लीजिए कि आपकी प्लाजो की कितनी चौड़ाई है। अब आप क्या कीजिए कि अपना पैंट लेके उसे इस तरह से रखिए। देखिए, इसे इस तरह से मिला दीजिए और इस तरह से बिल्कुल बराबर करके रखिए। जैसे मेरे में देखिए ऊपर में बिल्कुल बराबर हो रहा है, स्पेस ज़्यादा नहीं है, इसलिए मैं ऊपर में कुछ नहीं काटूंगी, सिर्फ कटिंग में नीचे करूंगी। अगर मैं ऊपर में काटती हूँ तो ये छोटा हो जाएगा मुझे। तो देखिए मेरा नीचे में भी थोड़ा सा बड़ा है। अब आपको क्या करना है कि जो हमारी प्लाजो की चौड़ाई थी उसका सेंटर लेते हैं, मीन्स अगर थर्टी टू है तो सिक्सटीन पे एक निशान लगा देंगे। जैसे देखिए थर्टी टू है तो सिक्सटीन पे एक निशान लगा दिए। इस तरह से पैंट का भी करेंगे कि अगर ये सिक्सटीन है तो एट पे निशान लगा देंगे, यानी दोनों का मिडिल पार्ट देख लेंगे। अब इसे उल्टा कर देंगे। उल्टा करने के बाद सेम उसी तरह से पैंट को फिर से रख देंगे। तो देखिए मेरा निशान मिट गया था, इसलिए मैं दोबारा निशान लगा रही हूँ। अब आप देखिए इस तरह से दोनों निशान को मिला दीजिए, बिल्कुल आमने सामने होना चाहिए ये। अब इसे अच्छा तरह से सेट कर लेंगे। तो देखिए थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए इस तरह से निशान लगा दें। सेम उधर भी इस तरह से निशान लगा दें। ये यहीं तक निशान लगाना है। अब पैंट को हटा के इस तरह से निशान पे काट देंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा और मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा।
तो सेम दूसरे साइड भी इसी तरह से काट देंगे। अब देखिए किनारे पर इस तरह सिलाई कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से आप सिलाई कीजिएगा। तो इधर भी किनारे पर इस तरह सिलाई कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर आकर आपको तिरछा सिलाई करना है। ये मैं जब सिलाई करूँगी तो आपको दिखाऊँगी कि किस तरह से आपको यहाँ पे सिलाई करना है। तो देखिए मैं सिलाई कर चुकी हूँ और देखिए सेंटर में इस तरह से गोल में सिलाई कीजिएगा। और देखिए किनारे में इस तरह से तिरछा सिलाई करना है और ऊपर में मिला देना है। अगर आपके प्लाजो का चौड़ाई यहाँ पर ज़्यादा हो तो साइड वाली सिलाई को ऊपर तक आप ले जा सकती हैं। तो चलिए इसको सीधा करके देखते हैं। तो अगर आपको प्लाजो का लेंथ बड़ा करना हो तो साइड में से जो कपड़ा निकला उसका लंबा लंबा पट्टी काट लीजिए। फिर उस पट्टी को इस तरह से जोड़ के अंदर की ओर कर दीजिए। तो देखिए पैंट बन के तैयार हो गया। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। और चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।